अच्छा बेटा, आज हमने ना unit number 13 practical geometry 13.1 का ना Question no.1 पढ़ना है। Divide an arc of any length into two equal parts और इसका सेकंड पार्ट है इंटू फोर इक्वल पार्ट्स। ये दोनों पार्ट्स एक जैसे ही होंगे। अच्छा, पहले सबसे पहले तो आपने ना Question पे गौर करना है कि Question आपको दिया हुआ है डिवाइड एन आर्क, इसका मतलब है सबसे पहले आपने क्या बनानी है, एक आर्क बनानी है, ठीक है। तो आपने अपनी मर्जी से ही कंपास को ओपन करना है और एक आर्क लगा लेनी है अपनी मर्जी से, जिस तरह जिस तरफ मर्जी बनाए, ये आपकी अपनी मर्जी है, ठीक है। ये देखें, ये मैंने एक आर्क लगाई है। आर्क लगाने के बाद आपने क्या करना है, अच्छा नेक्स्ट Question पे गौर करना है आपने, डिवाइड एन आर्क। अब ये एक आर्क तो हमने बना ली, ठीक है। अब इसे हमने डिवाइड करना है इंटू टू इक्वल पार्ट्स, ठीक। अच्छा, टू इक्वल पार्ट्स का मतलब ये होगा, देखें आपने इसका हाफ करना है, तो हाफ करने के लिए आप क्या करेंगे, आप इसके जो एंड पॉइंट्स हैं ज़रा देखें। अब मैं अगर इस तरफ से इसका हाफ करूंगी तो ज़रा टेढ़ी ये डायग्राम बुरी लगेगी, समझ आ गई ये, इसलिए मैंने पहले आपको ये इस तरह टेढ़ा करके बना के दिखाया। अगर मैं इसका हाफ करूंगी, देखें ये दरमियान में से पास करेगी ना, तो ये डायग्राम ज़रा बुरी लगेगी, ठीक है। तो इसीलिए आप कोशिश करें कि आप इस तरह का एक सेमी सर्कल सा बना लें जो देखने में क्या लगे, अच्छा लगे, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा ज़रा सेमी सर्कल की आर्क है उससे बाकी क्या कर दें आप लोग, इसे इरेज कर दें। और ये एक सेमी सर्कल सा आपने अपनी तरफ से एक आर्क बना लेनी है। आर्क बनाने के बाद आपने क्या करना है, इसके एंड पॉइंट्स को आपने ज्वाइन करना है, ठीक है। एंड पॉइंट्स ये हैं इसके, ये आपने इन दोनों को आपने ज्वाइन कर लिया। ज्वाइन करने के बाद आपने इस आर्क को लाजमी कोई नेम देना है। लेट्स सपोज मैं इस आर्क को नेम दे रही हूँ ए सी का, ठीक है। ये आपके पास एक आर्क है ए सी। अब इसे टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करने का मकसद ये है, देखिए ये अब आप आर्क को तो डिवाइड नहीं कर सकते, तो आपके पास ये एक लाइन सेगमेंट आ गया है ए सी। इस लाइन सेगमेंट जो कि इस आर्क को टच कर रहा है, तो ये आपको एक सेगमेंट दे रहा है, ठीक है, ये वाला पोर्शन। इसका मतलब ये हुआ कि आपने इस पोर्शन को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है, ठीक हो गया। तो इसके लिए आपने क्या करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है, एक ऊपर और नीचे सी से रखकर आपने और ए से रखकर आपने इस तरह दो पॉइंट्स अपवर्ड और दो पॉइंट्स आपके पास क्रॉस लगाया, आपने आर्क्स लगाई, ए से भी आपने दो आर्क्स लगाई अप एंड डाउन और सी से भी दो आर्क लगाई अप एंड डाउन, ठीक है। आपने इन्हें इन पॉइंट्स को जो आपके पास आर्क से अबव है और बिलो, इन दोनों को आपने क्या करना है, इन्हें ज्वाइन कर लेना है। इन्हें ज्वाइन करने के बाद आपने इसे एक लाइन को नाम दे देना है और ये जो पॉइंट है जो इस आर के ऊपर आ रहा है, इस पॉइंट को आपने नाम दे देना है लेट्स सपोज बी। तो देखें ए सी को बेटे हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया टू इक्वल पार्ट्स में, which are A B and B C. तो हम लिख देंगे so A C is divided into two equal parts A B arc ये जो ऊपर लगा रही हूँ इसका मतलब आर्क एंड ए सी ठीक है, इसको आप लोग देखेंगे और इसको दोबारा से बनाएंगे। ओके बेटा, थैंक यू।